ये ये जो खेत है ना पार, मैं दिखाता हूँ ये वाले खेत, ये तो ये खेत जो है ये हमारे हैं, यहाँ पे अरबी लगा के रखी है। और ये देखिए यहाँ पे हम ना पशुओं को चुगाते थे यहाँ इस एरिए में ना। और देखिए ये यहाँ यहाँ सारे हम जो है वो पशु चुगाते थे। और यहाँ से भी देखिए, यहाँ से भी लेके जाते थे हम पशुओं को। और ऐसे जैसे रास्ते होते हैं हमारे यहाँ, तो बहुत याद आती है ना इन जो पीछे बीते हुए दिन हैं उनकी बहुत याद आती है। और हे भगवान, सर्दियों में हम सारा सारा दिन भर पशु चुगाते थे। और हमारे ना मतलब सर्दियों में हम एक दो तीन चार चार पाँच छः सात मतलब आठ दस बच्चे होते थे ना इकट्ठे, तो सारे हम ना यहाँ पे खेलने आते थे, खेलते भी थे और पशु भी चुगाते थे। और फिर गालियाँ भी सुनते थे लोगों से। एक्चुअली लोगों की घासनियों में अगर पशु वो जाते थे ना, फिर वहाँ पे वो हमें ना बहुत गालियाँ देते थे, क्योंकि अब नुकसान होगा तो वो गालियाँ तो देंगे ही देंगे, तो बहुत गालियाँ देते थे। और फिर हम कौन सा सुधर जाते थे, हम फिर भी बड़ी वो क्या कह, कहते हैं उसे, बड़ी बेशर्मी से हम ना फिर हंस हंस के और उनको फिर दोबारा से पटा लेंगे, बस ऐसा ही चलता रहता था। और गालियाँ सुनने का भी मज़ा होता था उस टाइम। और ऐसे रास्ते होते हैं। तो आगे ना मैं दिखाता हूँ आपको और चीज़ें भी। यहाँ पे देखिए आप, मैं यहाँ की बात कर रहा था आप लोगों से कि यहाँ पे हम पशु चुगाते थे। तो पशु हम ना यहाँ पे सारा दिन दिन भर यार कुछ कुछ पशु ऐसे होते थे, जैसे कुछ बैल हो गए, कुछ गाय ऐसी होती थी जो ना हे भगवान वो खड़ी नहीं होती थी जंगल में, वो भाग के सीधे ना लोगों की खेतों में जानी, वो फिर गालियाँ सुननी लोगों से। और यहाँ पे हम खेलते थे बहुत। और ऊपर देखिए आप यहाँ पे पहाड़ी पे, यहाँ यहाँ पे ना बहुत बड़ा जंगल है, काफ़ी बड़ा, तो उस जंगल में भी चले जाते हैं कई बार पशु। फिर वहाँ पे हमारे को छोटे छोटे होते थे ना, फिर ऐसा लगता था कि ये इतनी इतने बड़े जंगल में हम कैसे अपना वो डर भी लगता था कि ऐसा ना हो कहीं जानवर, जंगली जानवर जो है जैसे बाघ हो गया, चीता हो गया, ऐसे जानवर जो है वो कहीं हमें काट ना ले या कहीं हाँ तो पशुओं को ही कुछ नुकसान ना कर दे, तो इसलिए बहुत डरते थे। और फिर यहाँ जैसे इस एरिए में, इस एरिए में हम मतलब पशु चुगाते थे इस इस एरिए में, और ऊपर जंगल है उधर कभी कभी जाते थे। जब हम पंद्रह बीस ना पाँच दस जने इकट्ठे हो जाते थे ना तभी जाते थे वहाँ पे। फिर ऐसे नहीं जाते थे अकेले अकेले नहीं, फिर डर लगता था। और बच्चे होते हैं ना तब डर तो लगता ही, अब भी डर लगेगा क्योंकि जंगल जो है वो काफ़ी बड़ा जंगल है और यहाँ पे बाघ ना साथ में मुंह के पास होने के साथ में ऐसे जैसे बकरी बुकरी हो ना वो उठा के ले जाता है साथ में, तो इतना डर है आजकल तो। और पर अब दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, ये देखिए ये है बना, बना बोलते हैं हम इसको, आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया है मैंने। तो ये बना जो होता है ना ये दातुन के काम भी आता है और ये हर कहीं ना अगर आप जैसे बरसात के मौसम में आप इसको ना काटेंगे और ऐसे ही मतलब कहीं मिट्टी में थोड़ा सा दबा देंगे तो ये ना वहीं पे जो है इसकी अपनी जड़ें पैदा हो जाएगी और ये उग जाएगा वहीं पे। ये है कसमल, ये कसमल की डाली है, इसमें अभी कसमल है नहीं, अगर होंगे कहीं तो वो दिखाऊंगा मैं। पर ये जो ये कसमल है ना ये बहुत खाते थे हम और इसका जो कलर होता है ना कसमल वो इतने इतने से होते हैं, छोटे छोटे से वो, तो वो थोड़े थोड़े नीले कलर के होते हैं और वो ना थोड़े खट्टे मीठे मीठे होते हैं, मीठे तो कम होते हैं पर खट्टे ज़्यादा होते हैं, वो खट्टे होते हैं खाने के लिए। और बड़ा मज़ा आता था सच में, बचपन जब होता है ना तो महसूस नहीं होता। और यहाँ पे मैंने ना देवदार के पेड़ लगा रखे हैं, जब मैं काफ़ी इसको हो गए होने दो हज़ार आठ सात पाँच छः में लगाया होगा शायद, दो हज़ार पाँच या छः में जो है ये मैंने डालियाँ लगा लगा रखी थी, मैं दिखाऊंगा आपको अभी। और सांस भी चढ़ रहा है मेरा क्योंकि ना काफ़ी दूर से मैं चल के आया हूँ। मैं दिखाऊंगा अभी कहाँ से आया मैं और कहाँ हमारे घर हैं, तो ये भी दिखाऊंगा यहाँ से। और यहाँ पे हम क्या करने आते थे, स्पेशल मैं यहाँ वीडियो बनाने आया, आ, बाकी आप लोगों को दिखाने आया कि ये, ये इस जगह पे हमारे पुराने घर थे। और ये ऐसा देखिए ये पेड़ जो है ना ये लगाए हैं हमने यहाँ पे, और यहाँ से ऐसा जैसा दिखता है हमारा, ये ये हमारी ज़मीन है सारी यहाँ पे जो मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये हमारी ज़मीन है यहाँ तक। तो यहाँ आगे भी लगा रखे हैं मैंने, कोई ये लगाए थे मैंने पचास डालियाँ लेके आया था मैं ये देवदार की ना, इनमें से निकले कितनी आ, वो पशुओं ने ना काट दी, नहीं तो ये मैंने काफ़ी लगा के रखी थी, पचास बहुत होती है। अभी ना मैं चल लेता हूँ थोड़ा सा और आगे, यहाँ इतनी हरियाली है ना तो इसमें सांप निकलने का डर रहता है आजकल, तो मैं रास्ता भी देखता रहूँगा और आप लोगों से भी बात करता रहूँगा, आप रुकिएगा।
ये हमारे घर है यहाँ पे, ये देखिए, ये हमारे घर है। और ये देखिए, यहाँ पे हम पशु चुगाते थे इधर से, घर से ऊपर जितनी भी ये छोटा सा जंगल है, ये लग गया यहाँ ऊपर तक, पहाड़ी तक, यहाँ तक। और फिर यहाँ से ये देखिए, जहाँ ये फिर चीलों का ये जंगल है, यहाँ पे आग लगी थी पिछले साल पिछले साल नहीं, इसी साल गर्मियों में। तो यहाँ भी हम पशु चुगाते थे। और फिर यहाँ से देखिए आप, यहाँ से हम जो है इधर इधर से आते हैं और यहाँ से भी हम पशु चुगाते थे। और इस वाले जंगल पे भी ये देखिए, इधर इधर तक जो है हम पशु चुगाते थे। ये मतलब वो थी, ये चरागाह थी ये। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना यहाँ से व्यू घर का। ऊपर से और दिखाता हूँ मैं, ऊपर से और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। रुक जाओ आप, मैं चलता हूँ आगे तक। अब देखिए यहाँ से आप लोग, यहाँ का नज़ारा देखिए आप, बिल्कुल शांत वातावरण है यहाँ पे, ना किसी गाड़ी का शोर, ना किसी और चीज़ का शोर। यहाँ पे बिल्कुल शांति है भाई, और माहौल बिल्कुल शांत रहता है यहाँ पे। बहुत अच्छा लगता है जहाँ पे शांत माहौल हो ना, वहाँ पे जीने का ही मज़ा कुछ और है, और दुनिया की किच किच नहीं है यहाँ पे। बस ये अपने जहाँ इतने भी लोग हैं यहाँ पे, जितने भी लोग हैं, ये अपने ही रंगों रंगों में मस्त है, और यही मस्ती तो सबके लिए चाहिए होती है, और यही शांति चाहिए होती है। यही शांति जो है लोगों को नहीं मिलती है शहरों में। तो गांव की ज़िंदगी जो है वो सच में ही बहुत अच्छी है। हाँ, स्ट्रगल भरी तो है, बट बिल्कुल शांत माहौल जो है यहाँ जीने का मज़ा तब आता है क्योंकि बिल्कुल शांत जगह है यहाँ पे। और मैं सिर्फ वीडियो बनाने जो है यहाँ आया हूँ, और आप अब मैं ना सीधे कैमरे से बात करता हूँ, रुकिए आप एक मिनट। देखिए ये हमारे घर है और ये मेरा गांव है। बचपन हमने जो है यहीं पे गुजारा है, सारा बचपन जो है वो यहीं पे गुजारा है। और हम तीन चार जो लड़के होते थे, एक का नाम है, वैसे सोनू बोलते थे उसको, छोटा नाम जो था घर का नाम, और वैसे सुभाष नाम है उसका। और एक दीपू बोलते हैं, उसका नाम कमल किशोर है कागज़ों में। तो और एक चमन, एक मैं, हम चार होते थे। तो चारों इतने शरारती होते थे, हे भगवान, जब हम चार इकट्ठे हो जाते थे, वो शिमला में पढ़ते थे ना, और हाँ, तो जब हम चारों इकट्ठे होते थे तो सोच लो यहाँ ना सारे जितने भी लोग रहते हैं उनको पता होता था जब ये चारों इकट्ठे होते हैं तो ये जीना मुश्किल कर देते थे। हम ना कभी किसी की वो छत पे दौड़े होते थे, कभी कुछ करते थे, कभी कुछ, बहुत बहुत सारी शरारतें। पर अब वो दिन थोड़ी ना लौट के आएंगे। तो ये है मेरा घर, ये है मेरा गांव।
ठीक है जी, अब हम चल पड़ते हैं थोड़ा सा, फिर दोबारा से रास्ते में जाते जाते मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कुछ ना कुछ और फिर बात करते हैं वहाँ से। अभी मैं यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ ये वाला टॉपिक और आगे सारी जितने भी ना नए नए पेड़ पौधे होंगे वो आप लोगों को जो जिनको नहीं पता होगा वो उनसे मैं रूबरू करवाऊँगा। और पीछे देखिए आप हरियाली कितनी अच्छी लग रही है ना, नहीं बहुत अच्छी लग रही है ना घासनियों में, तो ऐसा मज़ा आता है ना घासनियों में भी ऐसे। और हमने यहाँ पे ही जो है वो अपना बचपन गुजारा है, ये एक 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 पल जो यहाँ पे गुजारा है ना, बहुत याद आती है यहाँ की। और मुझे ना पसीना भी पड़ रहा है बाबा, क्योंकि बहुत गर्मी है इस टाइम। पता है ये बरसात में जितनी ज़्यादा बारिश पड़ती है उतनी ज़्यादा गर्मी होती है, क्योंकि ये जो हरियाली है ना, इससे भी जो है नीचे से उबाल आता है धरती से, तो नीचे वाली गर्मी है वो भी, और ऊपर से जो सूरज वाली गर्मी है वो भी, मतलब वो बहुत जो गर्मी होती है ना वो ज़्यादा कर देती है। तो वो देखो वहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे पत्थर जैसा दिख रहा है ना, काफ़ी बड़ा पत्थर है ये। यहाँ पे बैठते थे हम और हमारे को घर से गालियाँ देते थे, इसके ऊपर मत बैठो, यहाँ से गिरे तो मर जाओगे। पर हम कहाँ सुनते थे, हम चार बंदे तो बहुत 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 बुरा करते थे इन अपने घर वालों के साथ, तंग करते थे ना, मतलब ऐसा और कुछ नहीं। तो हम शरारतें करते थे, वो शरारतें आज याद आ रही है ना, और बहुत अच्छी लगती है वो शरारतें। मैं अपना बचपन जो है ना वो आ, बहुत मिस करता हूँ, और आप लोग भी करते होंगे, सभी करते होंगे शायद, आ, ऐसा नहीं है मैं ही कर रहा हूँ, क्योंकि जब जो मेरे भाई बहन ना सभी सुन रहे होंगे, आ, मतलब जिनके साथ हमने जो है बचपन गुजारा है, आ, जैसे ओम प्रकाश हो गया, संजू हो गया, और चमन हो गया, और वो कमल किशोर हो गया, वो सुभाष हो गया, हम ना ये मतलब वो कभी कभी आते थे। वो हमारे भांजा है ओम प्रकाश जो है वो भी भांजा है, और संजू है वो हमारी बुआ का लड़का है, वो तो आते थे ना कभी कभी। पर हम चार जो है ना वो इकट्ठे रहते थे सर्दियों में। वो शिमला से जब आते थे ना, दो महीने की छुट्टियाँ होती थी शिमला में, सर्दियों में होती है, तो फिर वो तब आते थे। और फिर तो हम जो है बस तहलका मचा देते थे यहाँ पे।
वॉचिंग नेक्स्ट वीडियो में फिर दोबारा से मुलाकात होगी, तब तक bye, see you, take care.